अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम के आज के अध्याय में हम बताएंगे बैच वाइस डिटेल क्या है टेली में इस फीचर को कैसे एनेबल करते हैं पर्चेज और सेल्स के वाउचर में आईटम्स को बैच वाइस कैसे रिकॉर्ड करें और बैच समरी कैसे देखें तो चलिए शिरू करते हैं आज का अध्याय हमने अपने बेसिक और इंटरमीडियेट लेवल की वीडियोज में आपको इन्वेंटरी मेनेजमेंट के बारे में बताया था और आज के वीडियो में हम इसी के एक चैप्टर बैच वाइस डिटेल के बारे में समझाने जा रहे हैं सबसे पहले देखते हैं कि batch wise details क्या होती है आपने खाने पीने की वस्तूँ या फिर दवाईयों पर batch number लिखा देखा होगा अब आप में से कुछ लोगों को तो पता होगा कि ये क्या होता है और हो सकता है कुछ को पता ना हो तो हम आपको बता देते हैं कि batch का आर्थ होता है समू या खेप यानि के ग्रुप तो batch number का आर्थ होगा किसी ग्रुप या किसी खेप को दिया जाने वाला नंबर इसे हम एक उधारण से समझ लेते हैं माले जिये कि हमारा एक साबुन बनाने का कारखाना है जिसमें हम एक बार में कई वस्तू जैसे ओईल, कास्टिक सोडा इत्यादी को एक साथ मिला करके साबुन तयार करते हैं तो इस तरह एक बार में, यानि कि एक लोट में हम जितने भी साबुन तयार करेंगे, उनके पैचान के लिए उस लोट को एक यूनिक नमबर दे देते हैं। बस ये यूनिक नमबर ही बैच नमबर के नाम से जाना जाता है। कई बार batch number को lot number भी कहते हैं, इस batch number के साथ में उस batch से संबंधित सभी महतपून details होती हैं, जैसे कि वो product कब manufacture हुआ है, कब expire होगा, इस batch को बनाने के लिए कौन-कौन से raw material का उप्योग किया गया है इत्यादी, चले अब देखते हैं कि इस batch number का क्या उप्योग है, batch number का मुख्य उप्योग ऐसे products के लिए किया जाता है, जिने हम consume करते हैं, यानि जिनका उप्योग हम अपने लिए करते हैं, जैसे कि medicines, खाने की चीज़ें, जैसे packed food items, शरीर पर लगाने वाली cream, cosmetics, इत्यादी, ये ऐसे products हैं, जो बहुत अधिक लंबे समय तक नहीं चल सकते, यानि ये एक निश्यत अवधी के बाद खराब हो जाते हैं, इसलिए इन पर batch number के साथ इनकी manufacturing date और expiry date लिखना अनिवार्य है, ताकि अगर वो product expire हो जाए, यानि खराब हो जाए, तो हम उसके इस्तेमाल से बच जाएं, इसके अलाबा फसलों पर चिड़के जाने वाले कीट नाशक और खर्पतवार नाशक, यदि इने भी हम खराब होने के बाद उपियो करते हैं, तो फसलों पर इनका प्रतिकूल प्रभाव पढ़ सकता है, इसलिए इन पर भी batch number यान या details लिखी होती हैं, इसका दूसरा फाइदा ये है कि कभी किसी प्रोड़क्ट में अगर कोई शिकायत आती है, तो manufacturer यानी नर्माता, बैच डंबर से अपने पूरे रिकॉर्ड को ट्रैक करके, उसने जहां जहां ये प्रोड़क बेचा होता है, वहां से उसे वापस मंगवा सकता है, साथ ही अपने रिकॉर्ड से ये जानकारी भी प्राप्त कर सकता है कि उसने इस पैच को बनाने के लिए कौन से रौ माटीरियल का उप्योग किया था, या प्रोसेस में कहां गलती हुई है, या फिर जो रौ माटीरियल खरीदा था, उसकी क्वालिटी में कुछ मिस्टेक थ ही होती है, जैसे गाड़ी के स्पेर पार्स, तो ये तो हमने आपको बताया कि इन डिटेल से सामाने लोगों को, यानि कंजूमर्स को और मैनुफैक्चरर्स को क्या फाइदा है, अब हम ये देखते हैं कि किसी व्यापारी को बैच नंबर से रिकॉर्ड रखने से क्या तो ये है कि इस से हमें ये जानकारी मिल जाती है कि प्रोड़क्ट कब एक्सपायर हो रहा है, जो प्रोड़क्ट एक्सपायरी डेट के करीब हैं, उसे डिसकाउंट प्राइस पर बेचने के लिए प्रयास किये जा सकते हैं, यदि प्रोड़क्ट एक्सपायर हो गया है, त पिर उसे मुख्य वैवसाय स्थान से ऐसी लोकेशन जहांपर कि हम खराब माल रखते हैं वहाँ पर ले जाकर रख सकते हैं जिससे गलती से भी वो बेचने में न आए तो चलिए अब हम देखते हैं कि टैली में बैच वाइस डिटेल्स कैसे मैंटेन की जाती है इसके लिए हमने पहले से ही एक कमपनी रमन ट्रेडर के नाम से बना रखी है इसमें हमने परचेस, सैल्स, सप्लायर्स, कस्टमर्स, इत्यादी के लेजर्स बना रखे हैं साथ ही Units भी बना रखी हैं बैच वाइस डिटेल्स को मेंटेन करने के लिए सबसे पहले हमें F11 की प्रेस करके कमपनी फीचर्स स्क्रीन पर जाना होगा यहां हमें एक फीचर चालू करना होगा उसके लिए पहले शो मोर फीचर्स को यस करेंगे अब एंटर प्रेस करते हुए नीचे आएंगे और Enable Batches option को यस करेंगे जैसे ही हम इसे यस करते हैं इसके नीचे Maintain Expiry Date for Batches को option भी एक्टिवेट हो जाता है इसे भी यस कर देंगे और अब इस स्क्रीन को सेव कर लेंगे हमने 1 जून 2022 को HCL Pharmacy से यहां पर यह दिखाई दे रहे प्रॉडक्ट खरीदे तो चलिए अब हम Purchase Voucher पर चलते हैं और इसकी Entry कर लेते हैं तो सबसे पहले Voucher की Date टाइप करेंगे उसके बाद Supplier Invoice Number और उसकी Date टाइप करेंगे यहां पर हम Party से लेक करेंगे यहां Purchase Account अब हमें Item से लेक करना है चूंकि यह Item बना हुआ नहीं है तो इसे Create कर लेते हैं Name में टाइप करें Crosine 250MG Under में Primary ही रहने दे अब चूंकि हमारा दवाईयों का Wholesal का बिजनस है हम दवाईयां Boxes में खरीते हैं और Boxes में ही पेश देते हैं इसलिए यहां हमने एक ही Unit Boxes की बना रखी है हम इसे Select कर लेते हैं अगर हमारा बिजनस रिटेल का होता तो हम Boxes, Strip और Tablets तीनों की Compound Unit बना कर यहां पर उसका उपयोग करते Compound Unit कैसे बनाई जाती है, उसका उपयोग कैसे किया जाता है यह हम आपको Teleprime की वीडियो नंबर 53 में बता चुके हैं अब Additional Details में हमें Maintain in Batches का Option दिखाई दे रहा है यहां पर एक बात ध्यान रखें अगर Company Features स्क्रीन पर Enable Batches Yes होने के बाद भी यहां पर यह Option शोर नहीं हो रहा है तो फिर आप यहां F12 की प्रेस करें और Maintain Stock Items in Batches Option को Yes कर लें हमारी यहां पर तो यह Already Yes है इसलिए हम वापस पीछे चलते हैं अब हम इसे Yes कर देते हैं जैसे ही हम इसे Yes करते हैं इसके नीचे दो Options Track Date of Manufacturing और Use Expiry Dates और आ गए हैं Track Date of Manufacturing को यदि हम यहां पर Yes कर देते हैं तो वाउचर एंट्री करते समय हम इस आइटम की Manufacturing Date डाल सकते हैं और उसे Track कर सकते हैं हम इसे Yes कर रहे हैं दूसरा है Use Expiry Dates यदि हम इसे Yes करते हैं तो वाउचर एंट्री करते समय हम इस आइटम की Expiry Date सेट कर सकते हैं हम इसे भी Yes कर रहे हैं अब हम इस आइटम को Save कर लेते हैं यह देखें स्क्रीन सेव करते ही Stock Item Allocations स्क्रीन आ रही है हम आगे बढ़ने से पहले आपको फिर से Purchase Bill दिखा देते हैं यह देखें इसमें Crosine 250 MG के हमने 15 boxes खरीदे हैं और यह माल दो अलग-अलग batch का आया है तो आईए देखते हैं इसके Entry कैसे करेंगे यह जो Stock Item Allocation स्क्रीन आ रही है इसमें यहां पर हमें List of Active Batches में से इस आइटम का batch number सेलेक करना है पर चुकि batch number पहले से बना हुआ नहीं है तो यहां हम New Number पर Entry Press करेंगे अब यहां पर आईटम का batch number टाइप करेंगे और Entry Press करेंगे अब यहां पर इस batch में कितनी quantity है वो टाइप करेंगे और Entry Press करेंगे यहाँ पर rate टाइप कर देंगे और enterprise करके आगे बढ़ेंगे यह देखिए यहाँ पर manufacturing date के नीचे जून 2022 लिखा हुआ आ रहा है जून 2022 इसलिए लिखा है क्योंकि हम यह voucher जून में बना रहे हैं हम इसे बदल कर bill के अनुसार batch की manufacturing date टाइप कर देंगे और यहाँ पर expiry date टाइप कर देंगे अब enterprise करेंगे यहाँ हम आपको बता दें कि आप यहाँ date की जगह पर days, months या year भी लिख सकते हैं उदारण के लिए यहाँ हमें 90 days लिखना है तो 90 लिख करके enterprise करेंगे यह देखिए 90 days आ गए है यदि 6 months चाहिए तो यहाँ पर 6 के साथ M लिख करके enterprise कर दें आप देख सकते हैं 6 months यहाँ पर आ गया है और यदि 2 years चाहिए तो 2 के साथ Y लिख करके enterprise कर दें यह 2 years आ गया है अब हम वापस date type कर देते हैं क्योंकि हमको वही चाहिए जैसे ही हमने enterprise किया टैली फिर से बैच या lot नंबर डालने के लिए कह रहा है और ऐसा इसलिए क्योंकि हम जो माल purchase करते हैं उसमें जरूरी नहीं है कि एक ही batch नंबर का product हो एक ही product अलग-अलग batch नंबर के भी हो सकते हैं और उनकी manufacturing और expiry date भी अलग-अलग हो सकती है और जैसा कि आप इस bill में देख रहे हैं यहाँ पर भी ऐसा ही है इसलिए हम फिर से new number पर enter press कर रहे हैं अब यहाँ पर हम दूसरा batch number टाइप करेंगे और फिर पहले बताए अनुसार सारी details टाइप कर देंगे तो इस तरह हमने crossin 250 mg के 15 box खरीदे हैं जिनकी batches की details हमने यहाँ पर टाइप कर दी है इनके अलावा यह item हमने किसी और batch का नहीं खरीदा है इसलिए enter press करेंगे और end of list सिलेक कर लेंगे अब हम दूसरे item paracetamol 500 mg को create करके उसकी detail भी इसी तरह से डाल देते हैं इसी तरह अगर हमने कोई और items भी purchase किये होते तो वो भी हम select कर लेते पर चुके हमने कोई और item purchase नहीं किया है इसलिए अब हम इस voucher को save कर लेते हैं अब हमने जो purchase की है उसकी batch wise report देख लेते हैं यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि हमारे पास कौन सा माल कितना stock है इसके report तो हम stock समरी द्वारा देख सकते हैं पर यदि हम stock report को batch wise details के अनुसार देखना चाहते हैं यानि हम यह देखना चाहते हैं कि हमारे पास कौन सा product कितनी quantity में है वो कब manufacture हुआ है उसकी expiry date क्या है ताकि हम उसे expire होने से पहले बेच सकें तो उसके लिए हमें batch summary देखनी होगी batch summary देखने के दो तरीके हैं पहला अभी हम gateway of tally पर हैं तो यहां से हमें display more reports पर जाना होगा अब यहां से inventory books पर जाएंगे और फिर batch पर जाकर enter press करेंगे enter press करते ही हमें इस तरह की screen दिखाई देगी इसमें name of item में हमें इस list में से वो item सेलेक करना है जिसकी हम batch summary देखना चाहते हैं तो यहां पर हम cro scene 250 mg सेलेक कर रहे हैं यह देखें item सेलेक करते ही list of batches आ रही है इसमें हमें इस item की जितनी भी batches आई होंगी चाहे उसका माल अब stock में हो या न हो पर उन सभी की details यहां पर दिखाई पड़ती है अब इसमें से हम जिस batch की और ज्यादा details देखना चाहते हैं उस पर जाकर enter press कर देंगे हम CRN101 पर जाकर enter press कर रहे हैं यह देखिए इस item की इस patch की सारी details यहां पर दिखाई दे रही है जासे के इस batch की manufacturing date क्या है expiry date क्या है किस से माल purchase किया है कितनी quantity में purchase किया है इत्यादी यदे हमने इस batch का item किसी को sell किया होता तो उसके भी details यहां पर दिखाई देती इसके अलावा अब हमारे पास कितना closing stock है यह भी दिखाई दे रहा है अब यदे हम इस item की सभी batches की details एक साथ देखना चाहते हैं तो उसके लिए यहां batch wise पर click करेंगे या फिर F8 की press करेंगे अब F12 की press करेंगे और यहां पर हमें जिन options की जरूरत होगी उन्हें yes कर लेंगे यह देखे हम इस तरह से configuration कर रहे हैं अब इस screen को save कर लेते हैं यह देखे अब हमें इस item की सभी batches की पूरी जानकारी दिखाई दे रही है अब हम इस report तक पहुँचने का दूसरा तरीका भी देख लेते हैं यदि हम tally में कोई काम कर रहे हैं और यह report देखना चाहते हैं तो go to पर जाएं फिर search bar में type करें batch और यहां से batch summary पर चले जाएं अब हम वापस पीछे चलते हैं चलिए अब हम gateway of tally पर चलते हैं अब हम एक cells की entry करके देख लेते हैं हमने दो जून संदू 2022 को एवन medical store को क्रोसीन 250 mg के 8 box और परासिटमॉल 500 mg का एक box बिचा तो चलिए इसके entry करके देखते हैं सबसे पहले date change करेंगे अब party का laser select करेंगे अब cells laser select करेंगे अब item में पहले हम crow scene 250 mg select करेंगे यह देखे, item select करते ही हमारे सामने batch select करने का option आ रहा है यहां हमें batch select करने से पहले यह देखना होगा कि कौनसा batch पहले expire हो रहा है जो batch पहले expire हो रहा होगा हम उस batch के item को पहले बेचेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं CRN 2222 नमबर वाली batch 4 अगस्त को expire हो रही है इसलिए इसे हम पहले select कर रहे हैं अब हम quantity पर आ गए हैं चुँकि हमें इस party को total 8 boxes sell करना है पर इससे पहले वाली screen में हमने देखा था कि इस batch में तो हमारे पास केवल 5 boxes ही है तो यहाँ quantity में हम 5 type करेंगे और यहाँ पर rate type कर देंगे यह देखिए यहाँ पर manufacturing date और expiry date अपने आप आ रही है अब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं अब हमारे सामने फिर से batch select करने का option आ रहा है अब यहाँ पर ध्यान दें हमने CRN 222 के सारे boxes sell कर दिये हैं पर अभी हमें 3 boxes और चाहिए तो इन्हें हम इस batch में से sell कर देते हैं अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे और अब end of list select कर लेंगे इसी तरह से paracetamol 500 mg को select करके उसकी details भी type कर देंगे अब इस voucher को save कर लेंगे चलिए अब हम इसका print preview देख लेते हैं उसके लिए पहले page up key प्रेस करेंगे फिर control के साथ P प्रेस करेंगे और अब I प्रेस करेंगे आप देख सकते हैं बिल में हमें आइटम के नीचे उसका patch number, manufacturing date और expiry date भी दिखाई दे रही है चलिए अब हम एक और sales bill बना करके देख लेते हैं माल लेजे हमने 2 सितंबर को अब इसके एंट्री कर लेते हैं सबसे पहले date चेंज कर लेंगे अब हमें item सिलेक करना है यह देखें यहां list में हमें crossine 250 mg के 7 boxes दिखाई दे रहे हैं यानि हमारे stock में अभी इस item के 7 boxes बचे हुए हैं हम इसे सिलेक कर लेते हैं पर यहां पर देखें इस item का कोई batch number ही नहीं दिखाई दे रहा है और ना ही उसकी कोई quantity दिखाई दे रही है जबकि अभी यह item सिलेक करते समय हमने देखा था कि हमारे पास crossine का stock है तो फिर यह problem क्यों आ रही है यह problem इसलिए आ रही है क्योंकि crossine 250 mg की जो batch हमारे पास stock में है वो 1 सितंबर 2022 को ही expire हो गई है जबकि bill हम बना रहे हैं 2 सितंबर को इसलिए tally ने इस batch पर restriction लगा दिया है अब हम इस batch का item sell नहीं कर सकते क्योंकि यह expire हो गया है batch wise detail हमेशा हमें expired product बेचने से बचाती है ताकि हम गलती से भी कोई expired product ना बेच दें अब हमारे पास crocine 250 mg के जो 7 boxes है उन्हें हमने जिस supplier से खरीदा था उसे ही वापस कर देते हैं क्योंकि वे expire हो गए है तो चलिए अब हम इस purchase return के entry tally में कर लेते हैं हम आपको टैली प्राइम की वीडियो नंबर 32 और 80 में बता चुके हैं कि purchase return यानि खरीदा हुआ माल किसी भी कारण से supplier को अगर हम वापस करते हैं तो इसकी entry हम debit note voucher में करते हैं तो चलिए हम debit note voucher open कर लेते हैं या देखिए debit note voucher open हो गया है date में हम 2 सितंबर ही रहने देंगे यहाँ पर हम वो party select करेंगे जिससे हमने ये माल खरीदा था यहाँ original invoice number में हम जिस invoice का माल वापस कर रहे हैं उसका number type करेंगे और यहाँ पर उसकी date type कर देंगे अब purchase return का ledger select करेंगे अब जो माल वापस कर रहे हैं उससे select करेंगे यह देखे जैसे ही हमने item select किया यहाँ पर भी पहले की तरह कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है तो पहले backspace की press करेंगे अब F12 प्रेस करके नीचे जाकर use expired batches for stock items option को yes कर देंगे इसे yes करने से tally हमें expired items की entry करने की permission दे देता है ध्यान रखें यह entry हम माल वापस करने के लिए कर रहे हैं अब इस screen को save कर लेंगे अब हमें expired batch CRN101 के 7 boxes दिखाई दे रहे हैं हम पूरे 7 boxes ही return कर देते हैं enterprise करते हुए आगे बढ़े यहां narration type करेंगे अब इस voucher को save कर लेंगे हमने expired माल वापस कर दिया है अब हम फिर से F12 प्रेस करके use expired batches for stock items option को no कर देते हैं ताकि कोई expired product बेचने में ना आ जाए चलिए अब हम batch summary देख लेते हैं यहां पर हम पूरे वर्ष का period ले रहे हैं यह दिखिए आप देख सकते हैं हमने HCL pharmacy को जो माल वापस किया है वो यहां पर दिखाई दे रहा है अब यहां closing stock में हमें zero box दिखाई दे रहा है यानि अब हमारे पास इस expired batch का कोई माल नहीं बचा है इस तरह इस वीडियो में हमने आपको batch wise details के बारे में बताया इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको batch wise stock items का और सामाने stock items के aging analysis के बारे में बताएंगे तो दूस्तों आज के लिए बस इतना ही तैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो और आपको batch wise details विशे पर बनी हमारी ये वीडियो कैसी लगी comments करके ज़रूर बताएं